हेलो दोस्तों, Elliott wave full course series का टेंथ वीडियो पे मैं आप सबका स्वागत करता हूं। इस वीडियो पे आज हम पढ़ेंगे कि आप लोगों का जो प्रॉब्लम्स होते हैं, जो आप लोग मुझे बहुत बार बोले हैं कि सर एक वेव का स्टार्टिंग हम कहाँ से ले, या फिर उसको ये एबीसी बन रहा है या डब्ल्यू एक्स वाई या फिर वन टू थ्री फोर फाइव का Impulse Wave बन रहे हैं, उसका कॉन्फर्मेशन हमको कैसे मिलेगा, राइट। तो ये सब जो भी आपका मन में डाउट्स है वो सब कुछ आज क्लियर होने वाले हैं इस वीडियो पे, क्योंकि इस वीडियो पे हम वो चीज पढ़ेंगे जो सबसे आसान है एंड सबसे इफेक्टिव भी है, और वो है Elliott Wave चैनल। तो इस वीडियो पे मैं नॉर्मल चैनल का भी बात करूंगा थोड़ा बहुत और Elliott Wave चैनल का भी बात करूंगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहूंगा कि आप में से 90% इवन 95% लोग जो है वो क्या कहते हैं कि सर मुझे तो ये नॉर्मल चैनल आते हैं, जो मैंने अपना पेड कोर्स पे जब पढ़ा था तो most of the students use to do that कि ये सब जो है ये नॉर्मल टेक्निकल एनालिसिस तो मुझे आते हैं, चाहे वो इचिमोकू हो या फिर नॉर्मल चैनल हो, जो भी आप लोगों को लगते हैं कि मुझे आते हैं, बट एक्चुअली उसका proper usage with Elliott wave वो आपको पता नहीं होता कि कौन सा वेव पे उसको इस्तेमाल करना है, जिसको टारगेट के लिए आपको लेना चाहिए उसको आप क्या ले रहे हैं फॉर ट्रेडिंग स्टॉप लॉस। तो ये आपके लिए गलती होते ही है। तो इसीलिए इस वीडियो पे जो भी एकदम बेसिक चीज है, जैसे कि नॉर्मल चैनल या रेगुलर चैनल और Elliott Wave चैनल का जब मैं डिफाइंस बोलूंगा तो ये मत सोचिए कि मुझे ये तो रेगुलर चैनल जो है ये तो आते ही है, ये तो मैं पर डे ड्रॉ करता हूँ। नहीं, उस पर भी आपको देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप वो नहीं देखेंगे तो अल्टीमेटली आपका ये पूरा वीडियो देखने का कोई फायदा नहीं होगा। तो अगर आप पूरा वीडियो नहीं देख सकते अभी तो वीडियो को यहीं पॉज कर दीजिए या एग्जिट कर जाइए। और अगर आप सच में पूरा वीडियो को देखना चाहते हैं, पूरा वीडियो से सीखना चाहते हैं कुछ, तो पूरा वीडियो को ही देखिए, क्योंकि मैंने बहुत सोच समझ के ये सब जो impulse wave, corrective wave, complex correction, ये सब का पॉइंट्स मैंने लिखा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा Elliott Wave Channelling का ये वीडियो। तो पहले हमको देखना पड़ेगा कि Elliott Wave चैनल क्या होते हैं। तो पहला जो चीज हम देखेंगे वो है कि ये Elliott Wave चैनल एक्चुअली होता क्या है। What is a Elliott wave channel? ये जो है it is a modern method कि ये पहले जो अगर आप देखेंगे कि नॉर्मली जब आपके पास एक ही ऑप्शन होता था कि how to count Elliott wave, अगर कोई आपसे ये सवाल पूछे, you use to do only one thing कि ये अगर आपका एक वेव है इधर से इधर तक, ये लो एंड ये जो हाई है, इस दोनों के भीतर आप चले जाकर स्मॉलर टाइम फ्रेम पे इसके अंदर वन टू थ्री फोर फाइव आप ढूंढने का कोशिश करते थे with the help of sub waves, right. So you use to have only one method, that is counting the sub wave and then sometimes volume और maybe RS, right. This is what you use to do. But अभी के लिए आप अगर देखेंगे तो बहुत सारा ऑब्जेक्टिव मेथड हुए हैं। ऑब्वियसली फिबोनाची तो है ही, वो तो सबको ही पता है, फिबोनाची प्राइस है, टाइम है, बट उसके साथ साथ ये CHANNELLING जो है it is a modern day invention. तो ये जो है ये एक मॉडर्न मेथड है टू एनालाइज मार्केट ट्रेंड। मतलब Elliott Wave के माध्यम से हम इधर से इधर तक एक पूरा ट्रेंड ही ले पाए, इसके लिए हमको जरूरत पड़ते हैं कि कुछ कंफर्मेशन, कहाँ तक इसका टारगेट होगा, स्टॉप लॉस होगा, ये सब कुछ। तो ये हम Elliott Wave चैनल के माध्यम से ले पाएंगे। It is a part of objective method in Elliott wave theory. तो ये जो है ये एक ऑब्जेक्टिव मेथड है कि हर चार्ट अलग होते हैं। हो जाने के बाद आपको तो समझ में आते हैं कि सर ये तो ये हुआ था, बट जब हो रहे हैं तब आपको लाइव मार्केट पे कैसे कॉन्फर्मेशन मिलेगा। If you want to trade in one minute और वन मंथ टाइम फ्रेम, ओके, अगर आप एक मिनट या एक मंथ का टाइम फ्रेम पे जहां पर भी ट्रेड करना चाहें, आपको कैसे पता चलेगा कि लाइव मार्केट पे जब एक वेव बन रहे हैं कि ये जो है ये एबीसी बन रहे हैं कि वन टू थ्री बन रहे हैं और कहां तक जाएगा, कहां तक हम इसको होल्ड करें, कहां से एंट्री ले एग्जिट ले, उसके लिए लाइव मार्केट पे आपको ये ऑब्जेक्टिव मेथड का अप्रोच लेना ही पड़ेगा। तो ये ऑब्जेक्टिव जो मेथड है वो आते हैं Elliott Wave चैनल के माध्यम से। It is design to offer insights into possible future price actions and mainly for wave confirm. तो ये जो है ये पॉसिबल फ्यूचर प्राइस एक्शन, मतलब इसके बाद ये अगर हमारे लिए ये वन है टू है तो थ्री जाएगा कि नहीं, ये क्या वन टू थ्री हो रहे हैं कि नहीं, ये सबका एक कंफर्मेशन ये लाइव मार्केट में आपको दे सकते हैं। तो it is mostly used for wave confirmation, but इसके माध्यम से आप बहुत आसानी से entry, exit, target, stop loss, ये सब कुछ जो भी है ये सब कुछ आप ले सकते हैं। It assist traders in determining potential breakout and reversal point with confirmation. ये आपके लिए एक रिवर्सल और ब्रेकआउट पॉइंट भी देते हैं, जिससे आप Elliott Wave के माध्यम से Impulse Wave हो, करेक्टिव वेव हो, सबको आप ट्रेड कर सकते हैं और आपको ये एक क्लियर डिफाइनिंग वे पे बताएगा कि कहां पर आपका टारगेट, स्टॉप लॉस, ये सब कुछ है। तो चलिए नेक्स्ट पे जाते हैं। देखिए इधर जो है I think you can see कि what we are going to see here, we are seeing कि difference between Elliott wave channel and regular channel. अब Elliott Wave चैनल क्या है? Elliott Wave चैनल होते हैं ये, और ये होता है रेगुलर या नॉर्मल चैनल। आप नॉर्मल चैनल या रेगुलर चैनल चाहे जो भी हो, आप नॉर्मल चैनल या रेगुलर चैनल पे आपको जो देखना पड़ेगा और Elliott Wave चैनल पे इस दोनों का एक डिफरेंस है वो आपको देखना पड़ेगा। कभी कभी normal channel is the best और कभी कभी Elliott wave channel is the best. आपको इसका प्रॉपर यूसेज जानना पड़ेगा, यही मैटर है। तो हेयर यू कैन सी कि Elliott wave channel generally provides a dynamic view, मतलब मार्केट जैसे ये अप डाउन अप डाउन कर रहे हैं तो नॉर्मल चैनल पे आप सिर्फ हाई एंड लो को लेकर ही चलते हैं, बट Elliott Wave चैनल ये आपको हाई लो या फिर जो इसके साथ साथ जो एंडिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट सबको लेकर चलेगा। और जैसे ही मार्केट और भी आगे बढ़ेगा आपको Elliott Wave चैनल के माध्यम से उस पूरा प्राइस एक्शन को आप समझ सकते हैं। लेकिन ये नॉर्मल जो चैनल होते हैं, जो रेगुलर चैनल बोलिए या नॉर्मल चैनल, इसके माध्यम से आप नहीं समझ पाएंगे। आप इसके माध्यम से सिर्फ ये जो है ये वाला एक चैनल खींच पाएंगे और कुछ नहीं कर पाएंगे। ओके, इसके माध्यम से कभी-कभी ये भी काम करते हैं, बट इसका पर्पस वो नहीं है जो आपको एक्चुअल Elliott Wave चैनल के माध्यम से हो सकते हैं। उसके लिए Elliott Wave चैनल ही बेस्ट है, वो मैं आज आपको और भी डिटेल में जाकर बताऊंगा। तो ये जो है it accommodates market cyclical nature and its wave patterns. मतलब मार्केट पे जो होते हैं ना, 5 वेव पे गया, 3 वेव पे चला आया, तो ये 8 वेव पे जो एक साइकिल कंप्लीट होते हैं तो ये पूरा साइकिल को ही दर्शाता है Elliott Wave चैनल। दूसरी बात है adaptable structure that evolves with the market. Market पे जो स्ट्रक्चर होते हैं उसके साथ साथ ये इवॉल्व होते हैं। कैसे होते हैं, इसका मतलब क्या है, ये मैं आगे चल के समझाऊंगा। It captures both minor and major degree price fluctuation. अब इधर नॉर्मल चैनल पे आप major degree and minor degree का कोई ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए आप कंफ्यूज हो जाएंगे। कभी कभी आप 3 के अंदर का 4 को ही बड़ा डिग्री का 4 समझ के बैठ। इधर ये मैंने प्रॉपरली ड्रॉ किया इसलिए आपको दिख रहा है, बट मार्केट तो रियलिटी पे इतना आसान नहीं होता, राइट। तो इसीलिए आपको ये चीज जो समझना पड़ेगा वो है कि ये Elliott Wave चैनल, इसके माध्यम से आप माइनर एंड मेजर डिग्री, मतलब आप अगर 1 आवर से 1 मिनट भी आना चाहते हैं तो Elliott Wave चैनल आपको हेल्प करेगा। And obviously doesn't let you confuse minor degree with major degree fluctuations. Okay, इसका minor degree and major degree जो अलग होते हैं, जो डिग्री कंसेप्ट है वो ऑब्वियसली अलग है, तो इसीलिए दोनों पे कंफ्यूजन का कोई बात नहीं हो जो आपको Elliott Wave चैनल प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं इस पे क्या है। तो द रूल्स ऑफ ड्राइंग, मतलब ये ड्रॉ करने का रूल क्या है, ये बेसिक रूल को मैं बता रहा हूँ, उसके बाद और डिटेल में जाऊंगा। तो पहले ये बेसिक रूल है, इट इनिशिएट्स, मतलब Elliott Wave चैनल के लिए it initiates by connecting the ends of specific wave. तो ये एंड्स जो है ये मैटर है, मतलब इधर आप अगर ये नॉर्मल चैनल या रेगुलर चैनल पे देखेंगे, it is a normal और regular channel. Okay, here we connect the low, high and low point. Okay, ये low, high and low point को अगर हम जोड़ देंगे it is going to be our normal channel. But अगर आप Elliott Wave पे देखेंगे तो here what matters is low, high और ये low, it doesn't matter. तो here what matters is the starting and ending point. अगर इधर low point ही आप देखेंगे, ये low point ही आपके लिए ending point है। Here low point and ending point are both the same. Okay, it is only one point. But here if you want to look at it, here you can see the lowest point within this wave 2 is this here, but the ending point is here. Here we are going to mark ending point और starting point with ending point and the ending point. मतलब इधर जो भी चलेगा it is all about starting and ending point of the waves. Okay, इधर सिर्फ हाई लो को देख के नॉर्मल चैनल की तरह ये नहीं चलता। It projects line forward to predict potential price path, मतलब नेक्स्ट मार्केट कौन से डायरेक्शन पे जाएगा वो आपको दिखाते हैं। It also adjust the channel lines as waves evolve and new data emerges. जैसे कि इधर मैं जो बोलना चाह रहा हूँ इस लाइन के माध्यम से वो ये है कि इधर से मैं अगर इस लो तक, इस लो तक मैं अगर कुछ मार्क किया तो पहले मेरा मार्किंग होगा कुछ इस टाइप का एक चैनल, जो मैंने 0.1 एंड 2 जो है वो प्रोबेबिलिटी सपोज कि इधर खत्म हुए हैं, मुझे लग रहा था, मैंने इधर मार्क किया, बट अभी मुझे लग रहा है कि नहीं ये जो 2 है वो खत्म हुए हैं इधर, तो obviously I can change my marking like this. तो इससे मेरा ये जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ सबको मैं आसानी से समझ पाऊंगा, उसमें से कहाँ ट्रेड करना है, कहाँ एंट्री एग्जिट, वो मैं समझ पाऊंगा। बट अगर आप ये नॉर्मल चैनल को देखेंगे, here is hardly anything like to adapt with the market cycle, market pattern, market का वेव जो भी है, there is hardly anything to adapt with the market. Okay, तो मार्केट में नया डाटा आने के बाद भी मार्केट अगर ऐसा कुछ हो भी जाते हैं तो इधर आपको लगेगा फेक ब्रेकआउट है, फेक फॉल है, ऐसा ही लगने लग। तो इसीलिए आपके लिए ये जरूरी है कि आप Elliott Wave चैनल का यूज करें, ना कि नॉर्मल चैनल। नेक्स्ट जो मैटर है कि it ensures traders can stay out of the market. अब इधर जो है मैटर ये है कि कितना टाइप का Elliott Wave चैनल होते हैं। देखिए here are three types of Elliott Wave channel. पहला जो ये है, ये क्लासिफिकेशन ऑफ द चैनल पे वो है कि तीन टाइप का चैनल होते हैं। एक है मेन चैनल, दूसरा होते हैं शार्प चैनल, थर्ड होते हैं फाइनल चैनल और टर्मिनल चैनल और whatever the name you want to give. अब ये जो है इधर आप लिखा है, आप लोग पढ़ लीजिए, you can read it here. Okay, but मैं इसका रियल एग्जाम्पल और इसका ग्राफिक एग्जाम्पल दोनों के माध्यम से इसको मैं बात करना चाहूंगा, तो इसलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। इधर ये मेन चैनल क्या होता है, जिसको बेस चैनल भी बोलते हैं। तो what is a main channel? It is formed by wave 0, 1 and 2 for wave 3 confirmation and wave 4 target. तो इसका काम क्या है, ये आपको वेव 3 का कंफर्मेशन देते हैं एंड वेव 4 का टारगेट के लिए भी काम कर। अब कैसे मैं वो दिखाता हूँ, ये अगर 0 पॉइंट है, 1 पॉइंट है, 2 पॉइंट है, तो ये 0 1 2 से, मतलब पहले मैं 0 एंड 2 से ऐसे एक ट्रेंड लाइन एंड देन उसका एक पैरेलल ट्रेंड लाइन वेव 1 से खींच लूंगा। ओके, इसको मैं आगे चल के रियल चार्ट पर भी दिखाऊंगा, जिससे लाइव मार्केट पर भी आपको समझ में आएगा कि कैसे क्या क्या बात है। तो ये जो है 0 1 2 पॉइंट इधर हो गया। देन थर्ड, जब ये जो लाइन इसको ब्रेक करके जा रहा है तो obviously here is one thing that matters is कि breaking of the upward part of this upward channel. ये चैनल कौन सा डायरेक्शन पे जा रहा है, channel is upward, but here upper line is being broken of this channel which is a upward channel. तो ये चीज कब हो सकता है कि एक अपवर्ड चैनल का अपसाइड ही ब्रेक हो जाए? ये तभी संभव होगा जब इधर बहुत सारा पावर है, there is a good enough momentum, only then this is possible, this upper line of this upward trend channel is broken. तो ये जो है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमारे लिए कंफर्मेशन होते हैं, एक कंफर्मेशन पॉइंट कि ये हमारा वेव 3 हो रहे हैं। Then there is wave 4। तो ये वेव 4 कभी-कभी ऐसा होते हैं कि ये जो है ये ऐसा करके ये जो हमारा मेन चैनल या बेस चैनल है, इस मेन चैनल पे आकर इधर वेट करते हैं, इधर इधर से रिवर्स लेकर उल्टी तरफ अपना फिफ्थ वेव के लिए चले जाते हैं। जो मैं आपको रियल चार्ट पे बहुत बार दिखाता हूँ, जो हमारा डेली एनालिसिस का वीडियो होते हैं, और उसके साथ साथ आज भी मैं दिखाऊंगा, so don't worry. Different charts पे स्मॉलर टाइम फ्रेम पर भी मैं दिखाऊंगा, so you don't have to worry at all. तो ये था आपके लिए मेन चैनल जो वेव 3 का कंफर्मेशन एंड वेव 4 जो है वो इधर तक आ सकते हैं, जो मैंने अभी बोला। तो अभी चलिए नेक्स्ट चलते हैं शार्प चैनल। अब शार्प चैनल का मतलब क्या होते हैं, let me tell you. Sharp channel मतलब जहां पर मार्केट शार्पली जा रहा है। तो इसका पर्पस क्या है, इसका पर्पस है कि वेव 4 का कंफर्मेशन लेना और वेव 5 का टारगेट देना। तो देखिए इधर जिस चैनल का जो काम है उसको उस काम के लिए यूज करना पड़ेगा। यू जस्ट कांट से कि इस चैनल के माध्यम से मुझे वेव थ्री का टारगेट चाहिए या फिर वेव फोर का टारगेट चाहिए, ये हमेशा होगा नहीं। ओके, और एक्सेप्शनल केसेस भी मैं बता दूंगा, so you don't have to worry. तो इधर ये जो चैनल होते हैं ये बनेगा वेव वन, टू एंड थ्री से। तो जहां पर भी आपको लग रहा है कि वेव थ्री हैज कंप्लीटेड, तो आप उधर वेव वन से वेव थ्री तक एक जो लाइन है उसको आप ड्रॉ करेंगे एंड वेव टू से उसका एक parallel channel you will just draw. तो अब इससे क्या होगा, ये है वन टू थ्री, तो ये जो फोर्थ वेव होगा वो कहां तक रहेगा, वो फोर्थ वेव जो है वो नॉर्मली दो वेव पे रहते हैं। एक है ये जो चैनल है इसके अंदर अगर ऐसा रह जाएगा तो इधर से और भी अप साइड पे जाते हैं, और अगर in case the fourth wave is breaking this channel, ये अगर इधर से सपोर्ट ले रहे हैं इस चैनल का लोअर लाइन से, ये शार्प चैनल का लोअर लाइन से, then it can be a possible fourth wave has been completed here, wave four confirmation. And in case अगर ये इस जो शार्प चैनल का लोअर लाइन से बाहर चला, तो ऑब्वियसली जो मैंने अभी मेन चैनल दिखा जो जीरो वन टू से, तो वो मोस्टली जो क्या करते हैं, चाहे ऐसा टाइम करेक्शन ले या ऐसा price correction, in both the scenario it normally comes and touch this base channel और मेन चैनल। ओके, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और ये फोर्थ वेव अगर इसके बाहर चले आए, ये fourth wave breaks this lower line of this sharp channel, then you can say कि ये जो फिफ्थ वेव होगा वो कभी-कभी इस पर्टिकुलर जगह पे जाकर रुक जाते हैं और अपना जो फिफ्थ वेव है वो कंप्लीट कर देते हैं and market then reverses as A B. तो इसीलिए मैं इधर जो लिखा हूं कि wave five target is sometimes can be the lower line of the sharp channel. Okay, most of the cases यही होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्या है वो देखते हैं। ये है फाइनल चैनल। तो फाइनल चैनल जो है ऑब्वियसली ये क्या है, ये फाइनल चैनल जो है it is formed by wave one, two and four और wave two, three, four for wave five confirmation and target. अब इधर ये मैटर है, ये फाइनल चैनल को आप दो वे पे ड्रॉ कर सकते हैं। एक होगा आप ये जो है ये वन, टू एंड फोर, मतलब ये जो टू से फोर का जहां पर आपका फोर्थ वेव कंप्लीट हुआ है, जैसे कि मैंने अभी बोला कि वो आपका बेस चैनल पे कंप्लीट होते हैं, शार्प चैनल पे भी कंप्लीट कभी-कभी हो जाते हैं, या शार्प चैनल के बाहर आएगा तो बेस चैनल पे कंप्लीट होते हैं। तो ये सब पे आपको फोर्थ का कंफर्मेशन मिल गया कि we are in wave four. तो जब हम वेव फोर पे है, we are getting confirmation, then only what we are going to do कि ये वेव फोर ये अगर जहां पर भी आपको लग रहा है कि खत्म हो रहे हैं, we are going to wait for it, we are going to sub divide wave four कि ये क्या हो रहे हैं। वेव फोर को हम एक चैनल के अंदर भी ऐसे रख सकते हैं, तो जिस वेव पे आप रखना चाहेंगे आप रखिए, बट जहां पर भी वेव फोर आपको लग रहा है has ended, I am talking about ending point of wave 4. Okay, it is not about the lowest point. If lowest point is your ending then it's fine, but अगर lowest point ending point नहीं है तो आपको ending point को ही प्रेफरेंस देना पड़ेगा, lowest point को नहीं। तो इधर ये second wave and fourth wave को हमने ये ऐड कर दिया, एक लाइन खींच दिया एंड वेव वन का हाई से हमने उसका एक पैरेलल चैनल ड्रॉ किया। तो ऑब्वियसली अभी क्या होगा, ये जो फिफ्थ वेव होगा ये नॉर्मली इधर आकर ही रुक जाएगा, ये जो पर्टिकुलर जगह इधर आकर रुक जाएगा। और अगर अब 2 से 4 का लाइन ड्रॉ करने के बाद instead of wave 1, if you want to connect with wave 3, then also it is fine. Okay, it is not that it is having some issues, no, it is ऐसा कुछ नहीं। अब इस दोनों का ही हमारे लिए इंपॉर्टेंस है कि कब हम इधर से ज्वाइन करें, मतलब ये जो वेव 1 का स्टार्टिंग पॉइंट से हम ये जो पैरेलल लाइन है इसको ले और कब ये हम वेव 3 से ले। ओके, ये आपके लिए कंफ्यूजन होगा, राइट। तो इस दोनों का ही जवाब भी मैं दे देता हूं। जब आपको लगेगा कि wave 5 is not that powerful, जो नॉर्मली होता नहीं, तब आप इसको वेव 1 से ऐड करेंगे तो ऑब्वियसली मार्केट इधर जाकर ही रुक जाएगा। और in case wave 5 is going to be extended और wave 5 is too powerful, then ये जो वेव 5 है ये नॉर्मली जाकर ये जो अपर लाइन है इसको टच करेगा। If you are touching this with wave 3, ये आपको एकदम हाईएस्ट पॉइंट पे जाकर ही टच करेगा। और इन केस अगर wave 5 not so powerful like here in this case, और आपने वेव 3 से ड्रॉ किए हैं, मतलब वेव 2 4 को कनेक्ट किया और then वेव 3 से इसको ड्रॉ किए हैं, तो ऑब्वियसली ये इसका मीडियन लाइन को जाकर टच करेगा and there it will end. Okay, तो ये हमारे लिए अगर वेव 3 को ही आप लेकर चलना चाह रहे हैं तो obviously you can take it, but तब आपके लिए दो टारगेट होगा, एक मीडियन लाइन, दूसरा होगा ये अपवर्ड लाइन। ओके, तो ये दोनों ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, डिपेंडिंग ऑन कि वेव 5 वो कितना बड़ा हो रहे हैं, कितना शार्पली जा रहे हैं, इसके ऊपर ही ये सब कुछ डिपेंड करता है। तो नेक्स्ट देखते हैं क्या है, वो है रियल एग्जाम्पल। तो चलिए कुछ रियल एग्जाम्पल्स के माध्यम से हम समझते हैं आज। तो अभी हम आ गए बैंक निफ्टी का 2 आवर का चार्ट पे। इधर हम रियल एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझेंगे कि ये जो चैनल की बात मैं अभी तक बोला कि कभी 1 2 एंड 4 को कनेक्ट कीजिए, कभी 1 के साथ इसको, फिर 2 के साथ उसको कनेक्ट कीजिए। तो अभी मैं आपको रियलिटी बताऊंगा कि इसको रियल चार्ट पे कैसे ड्रॉ करना है। क्या ये इतना आसान होते हैं सच में? तो चलिए वो देखते हैं अभी कि ये जो बैंक निफ्टी का 2 आवर का चार्ट है, इसको 2 आवर या 3 आवर या डेली पे भी आप देख सकते हैं, मोर और लेस सेम ही दिखेगा। मैं 2 आवर पे दिखा रहा हूँ, आप लोग इसको और भी छोटा या बड़ा टाइम फ्रेम पर भी देख सकते हैं, result will be more और लेस द सेम ही। तो चलिए अभी थोड़ा इसके अंदर चलते हैं। इधर बैंक निफ्टी पे जो मार्केट कर रहा था, I think it was clear right, इस पार्टिकुलर लो से मार्केट ने जो स्टार्ट किया, तो इधर आपको चैनल को अगर ड्रॉ करना है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले ये जो चार्ट है इधर ये जो लो लेवल पे ये जो ऑटो फिट्स डाटा कर लीजिए, एंड देन ये जो लोएस्ट पॉइंट, इस लोएस्ट पॉइंट आप क्या करेंगे, जो आपको आई थिंक इधर क्लियरली दिख रहे हैं कि मार्केट पे ये क्या इधर बनाया, I think here it was very very clear कि ये बैंक निफ्टी पे कोई भी इसको लाइव पे मार्क कर सकते थे कि it was more और लेस 1, ये होगा आपका 0 point and here will be your 2, तो ये 0 1 2 पॉइंट है। देन थर्ड वेव के लिए मार्केट इधर चला जाएगा। तो here is a confirmation. Confirmation कहाँ है, इधर confirmation is here in this point कि इधर जो है ये हमारे लिए कंफर्मेशन दे रहे हैं कि वेव 3 जो है ये wave 3 माइट हैव स्टार्टेड। अगर ये वेव 3 ना होकर if it was A B C, अगर ये ए बी सी होता तो ये इसके अंदर ही बहुत ज्यादा घुस के चले आता और ये वेव वन या वेव ए का टेरिटरी के अंदर भी चले आते बहुत जल्दी, और एटलीस्ट मीडियन जो लाइन है इसको तो टच करता ही, मतलब इसके बाहर जो है इस चैनल के बाहर ये कभी भी सस्टेन नहीं करेगा ज्यादा देर तक। अगर ये गलती से चला भी गया, in case of wave C ऐसा हो भी गया ना, ये तुरंत ही शार्पली ये एक रिट्रेसमेंट लेती है। तो इसीलिए ये आपके लिए अगर इधर सस्टेन कर रहे हैं और ज्यादा रिट्रेस नहीं ले रहे हैं तो it is a part of wave three. और आप लोग तो बुक्स पे पढ़ ही चुके होंगे ना कि वेव थ्री को कैसे देखते हैं। आप लोग नॉर्मली ये पढ़े होंगे कि वेव वन के बाद वेव टू जो है ये क्या होते हैं, नॉर्मली 61.8% या 50% तो आते ही, राइट। यही तो आप लोग बुक्स पे पढ़ते हैं ना, बट रियलिटी जो है it is clearly different. Okay, normally तो ये होते हैं ऑब्वियसली, ये मुझे भी मानना पड़ेगा, बट इन रियलिटी ये जो है ये 61.8% हमेशा होगा ऐसा कोई जरूरत नहीं। अगर ये वेव थ्री जो कि शार्प होते हैं और ये अपवर्ड चैनल का अपर लाइन के ऊपर सस्टेन कर रहे हैं, मतलब इस वेरी वेरी शार्प, तो तब ये वेव थ्री के अंदर का जो वन टू होते हैं ये वन टू थ्री हो रहे हैं, राइट, ये वन टू थ्री, तो ये थर्ड के अंदर का जो one two three four five होगा, तो ये थर्ड के अंदर का जो वन है ये टू है, तो ये वन टू जो है इधर टू में भी आपका 38.2% आएगा, या ज्यादा से ज्यादातर मैक्सिमम 50% जा सकते हैं। बट नॉर्मली ये वन के बाद टू जो नॉर्मली हम पढ़ते हैं 61, 78, 80, 90% चले आएगा, ये नॉर्मली होता नहीं। ओके, तो नॉर्मली अगर ये वेव थ्री इसको ब्रेक करने के बाद अगर मैं मान भी लूं वेव थ्री के अंदर वन है, वेव थ्री के अंदर का टू इतना रिट्रेस कर रहे हैं या फिर इस चैनल के भी बाहर आ रहे हैं, तो उसको लेने का कुछ खास फायदा नॉर्मली नहीं होगा, क्योंकि वेव थ्री के अंदर का टू इतना रिट्रेस नॉर्मली नहीं करता। ओके, तो if it is one two three four five is happening, तो थ्री के अंदर का वन के बाद टू जो है ये 38.2% पे एक शार्प करेक्शन भी दे सकते हैं। ओके, और जिसका सी वेव फेलियर भी होगा, वन होगा, टू के अंदर का ए होगा, बी होगा, देन सी होगा। Even if it is a zigzag और even if it is a flat double failure, whatever it is. अब जिनको ये फ्लैट जिगजैग समझ में नहीं आ रहा है, आप पिछला वीडियोस को जाकर देख सकते हैं, उधर मैंने क्लियरली इस पे जो लर्निंग सीरीज बनाया है उससे आपको जरूर मदद मिलेगा। और तो इधर ये सी वेव का फेलियर होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, अगर ये उसके बाद मतलब थर्ड के अंदर का जो थर्ड होगा वो अगर शार्पली जाना चाहेगा तो ओके, तो ये थर्ड के अंदर का वन है, ये थर्ड के अंदर का टू है, जिसके अंदर का सी या फिर जो आखिरी का वेव होते हैं terminal wave, if it is a failure then the next wave will be sharp. Okay, तो this is what I am going to tell you. तो ये जो है ये हमारे लिए कंफर्मेशन दे गया कि here it is a confirmation for the wave three is happening and we can happily hold for this trade. अब आप बोलेंगे सर वो तो ठीक है, बट जो मैंने मेरा स्टूडेंट से देखे हैं कि वो लोग हर जगह पे एक टारगेट तो चाहते ही हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर अपना प्रॉफिट जो है वो अगर खो गया तो, वो अगर चला गया तो, तो उसके लिए कुछ नहीं, बस ये चैनल को आप क्लिक कीजिए, इस पे ये जो है ये क्लोन है ना, या फिर कॉपी करके पेस्ट बोल सकते हैं, तो ये क्लोनिंग कीजिए और देन ये जो चैनल का अपर लाइन है उसके साथ जोड़ देंगे तो ये थर्ड का जो टारगेट है वो आपको मिलता रहेगा। ओके, तो जब भी ये थर्ड का टारगेट इसने हिट किया और वो अगर आपका फिबोनाची रेशियो के साथ अलाइनमेंट पे है तो obviously you can do one thing very clearly कि ये जो है ये हमारे लिए थर्ड जो है ये हो गए हैं। अगर थर्ड का फिबोनाची रेशियो इधर होता तो ऑब्वियसली थर्ड इधर ही हो जाएगा, क्योंकि ये अपर चैनल को भी हिट किए हैं एंड इधर इट कैन एंड. ओके, तो ऐसे करके भी आप देख सकते हैं, या जो इसको कीबोर्ड का कंट्रोल और माउस का लेफ्ट क्लिक को, लेफ्ट बटन को क्लिक करके ऐसा ड्रॉ करेंगे तो it will be your cloning. Okay, तो आप जो भी हो तो ऐसे करके आप इसको देख सकते हैं। ये होते हैं आपका नॉर्मल चैनल बोलिए या रेगुलर चैनल जो है उसके साथ अगर मैं एलियट वेव चैनल को मिलाना चाहूँ तो this is how we can do it, but mostly it is about Elliott wave channel. और सेम चीज आप अगर छोटा टाइम फ्रेम पर भी देखना चाहते हैं तो मैं वो भी दिखा देता हूँ, और उसके बाद जो शार्प चैनल, एंडिंग चैनल सबको देखेंगे। ओके, आप इसको बड़ा टाइम फ्रेम पर भी देखना चाहिए तब भी ये काम करेगा, और ये छोटा टाइम फ्रेम पर भी देखना चाहिए, इट विल स्टिल वर्क। अब देखिए इधर मेरे लिए अगर मुझे कुछ मालूम नहीं है, but I know three things, this is a starting point, here it और this might be our ending point. Okay, and then here it might be our ending point, right? यही तो हो सकते हैं ना। तो मैं क्या करूंगा, मेरे लिए ये जो चैनल है मैं वही चीज जो मैंने किया इधर ऑटो पे सिलेक्ट किया चार्ट को, एंड इधर ये जो लो पॉइंट है, लो पॉइंट के साथ मैं ये वाला लो पॉइंट जो मुझे एंडिंग पॉइंट भी लग रहे हैं और उसके साथ ये वाला हाई अगर मुझे लग रहा है कि इधर हमारा ये फाइव वेव खत्म हुए हैं तो इसको, या फिर अगर लग रहे हैं ये वाला हाई, इसको मैंने जोड़ दिया, तो ऑब्वियसली मुझे लग रहा है कि ये वाला हाई पे ही मेरा ये जो शार्प वेव है वो एंड हुए हैं, तो मैंने इसको जोड़ सकता हूं। एंड देन ये हमारे लिए हो गया zero one and two point for the base channel. इसके ऊपर मार्केट इज सस्टेनिंग तो market will go for the upside, that's it. अगर ये आप वन मिनट पर भी देखना चाहेंगे तो सेम ही है। तो आप लोगों को अगर वन मिनट का भी बहुत सारा एग्जाम्पल्स चाहिए तो आप हमारा चैनल को फॉलो कर सकते हैं, इधर भी आप लोगों को मिलेगा। और बाकी अगर आप दूसरा कुछ भी देखना चाहेंगे कि वन मिनट का चार्ट पे सब, सब कुछ का एग्जाम्पल, तो आप हमारा ये जो ऐप है इधर जाकर भी ये जो बुक है हमारे एलियट वेव अनकवर्ड, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। ये 271 पेजेस का बुक है, इधर आपको कंप्लीट डिटेल में मिलेगा कि सिर्फ एलियट वेव का ये चैनल ही नहीं, मतलब हर एक चीज जो जरूरत है वो सब कुछ मैं इधर वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर भी मैंने दिखाया हूँ कि वो काम कर रहे हैं या नहीं। ओके, तो चलिए अभी ये बेस चैनल या मेन चैनल का कंफर्मेशन का जो काम था वो तो हो गया। अभी इसके साथ साथ दूसरा जो कुछ चीजें हैं वो भी देख, जैसे कि sharp channel and final channel. तो फिर से हमने वही बैंक निफ्टी का जो चार्ट है उधर हम चले आए हैं। तो बैंक निफ्टी का चार्ट पे इधर भी मुझे क्लियरली दिख रहा था वन थिंग कि इधर भी it was one two three, it might be our four and here is our five. तो इसके लिए मैं ये टू आवर से वन आवर या थर्टी मिनट्स पे जाना चाहूंगा, फिर पांच मिनट या पंद्रह मिनट पे इसके अंदर का सब वेव्स को भी मैं दिखाऊंगा। अभी मैंने जो दिखाया वो है ये बड़ा वाला जो इस लो से इस हाई तक का सब वेव। अभी जो है इधर हम इसके अंदर का ये जो फिफ्थ वेव है इसके अंदर भी घुस कर देखेंगे, देन दूसरा चार्ट्स को भी देख सकते हैं। तो चलिए ये बैंक निफ्टी का थर्टी मिनट्स पे चलते हैं। तो आई थिंक ये बैंक निफ्टी का थर्टी मिनट्स का चार्ट है, आप लोगों को तो क्लियरली दिख ही रहा होगा। तो इधर I think here what we can do same thing, इधर कुछ करने का खास अलग कुछ करना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है। इधर से सेम वे पे हम इस लो लेवल से इस लेवल तक हम क्या करेंगे, हम ऐसे करके ये जो है ये ड्रॉ किए। तो देखिए इधर I think here you can clearly see ये जो है ये अगर हमारा जीरो है, वन है, टू है, तो ये हमारा थर्ड का कंफर्मेशन रहा। और जब ये थर्ड शार्पली जा रहे हैं तो इधर हमारा नॉर्मल चैनल का भी काम है, वो भी मैं दिखाऊंगा। बट अभी के लिए जो मैटर है वो ये है कि ये जो है ये जीरो है, वन है, ये टू है, तो ये जीरो वन टू को मैंने ड्रॉ किया तो ये हमारा थर्ड का कंफर्मेशन मिला। एंड then वो थर्ड जब तक अप साइड पे जा रहे हैं तो व्हाट वी कैन डू या what we are suppose to do, we can draw a normal channel and draw a parallel channel with this. मतलब इधर हम एक नॉर्मल चैनल ड्रॉ करके भी हम क्या कर सकते हैं, वेव थ्री को ट्रेल कर सकते हैं। ये भी नॉर्मल चैनल भी अगर आपको नहीं चाहिए तो आप एक चीज जो है जो कर सकते हैं वो है ये लो लेवल का, आई मीन ये जो लोअर स्विंग्स है ना, ये स्विंग्स को मिलाकर, ये जो स्विंग है, ये स्विंग है, जो भी मार्केट ने स्विंग क्रिएट किए हैं, ये स्विंग्स को ड्रॉ मिलाकर एक लाइन जो है आप ड्रॉ करेंगे, जस्ट एक normal trend line. It is also going to give you a good trailing stop loss. Okay, तो इसके माध्यम से भी आप कर सकते। तो ये जो है ये आपके लिए हो गया वन टू, ये थर्ड। अब ऑब्वियसली इधर थ्री क्योंकि बहुत ही शार्प है, तो क्या इधर ये जो हम अभी बोल रहे थे कि क्लोनिंग क्या वो काम करेगा, तो ये है एक बार किया एंड ये दूसरी बार किया। तो इधर देखिए ये जो है थर्ड का जो हाई है वो एग्जैक्टली इधर ही खत्म हो गया। तो इस क्लोनिंग के माध्यम से भी आप इसको देख सकते हैं। तो आपका जैसा मर्जी आप उस हिसाब से कीजिए। आप इसको आप एक अलग जो चैनल जो मैं ये बोल रहा था, आप एक अलग चैनल के माध्यम से भी इसको ट्रेल कर सकते हैं। अगर थर्ड वेव इसके अंदर ऐसे चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो थर्ड जो है वो शायद बहुत ज्यादा एलोंगेटेड हो रहे हैं, हो सकते हैं वो वेव थ्री वेव वन का सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट या उससे भी ज्यादा बन रहे हैं। ओके, तो ये भी हो सकता है ना, कभी कभी मल्टी बैगर भी तो आप कैच कर पाएंगे। तब ऐसे देख सकते हैं ये तीन बार क्लोनिंग के बाद भी अगर मार्केट ऐसा शार्पली जा रहे हैं तो आप एक काम कीजिए कि ये जो पार्टिकुलर चैनल है ना, इस चैनल के माध्यम से जो एक नॉर्मल चैनल है, ये कोई Elliott Wave का चैनल नहीं, एक रेगुलर चैनल के माध्यम से आप इसको ट्रेल करते रहेंगे तो it will do the best job. Okay, तो ऐसे करके आप थर्ड को देख सकते हैं एंड फोर्थ को भी ऐसे ही नॉर्मल चैनल के माध्यम से आप इसको भी ट्रेल कर सकते हैं, फोर्थ कहाँ तक है या चल रहे हैं आप इसको देख सकते हैं। एंड देन इसका सब वेव है, फिबोनाची है, आरएसआई है, आरओसी है, इचिमोकू है, मूविंग एवरेज, बोलिंजर बैंड, ऐसा बहुत सारे चीजों के माध्यम से आप इसको देख सकते हैं along with candlestick volume and everything. तो ये आपके लिए वन टू थ्री हो गया। अब ये जो फोर्थ वेव है ना, ये फोर्थ वेव मोस्टली जो मैं बोल रहा था बेस चैनल के अंदर आकर ही इधर रुक जाते हैं। तो ये अगर आपका थर्ड वेव हो गया तो ये फोर्थ वेव कहाँ रहेगा, ये फोर्थ वेव ये बेस चैनल पे आकर इधर रुक गया, इधर से सपोर्ट लिया एंड देन इधर से शार्पली चला गया।
और इस लो को हम क्लियरली पकड़ चुके थे। आपको लग रहा होगा कि इसके लिए बहुत कुछ समझने का, इसका सब वेव को ये क्या ए बी सी मिलाकर W X Y X Z हो रहा है कि नहीं, ये सब कुछ समझने का जरूरत है। हाँ, अगर वो क्लियर है तो ऑब्वियसली है, अगर वो नहीं है तो ऐसे करके भी ऑब्जेक्टिव वे पे हम देख सकते हैं कि इधर आया आया, ये चैनल को ब्रेक किया जो नॉर्मल चैनल है किया, तो obviously it might be entering into our fourth wave territory और थर्ड का जो मोमेंटम था ना वो खत्म हो गए हैं। एंड then ये फोर्थ वेव इधर से अगर रिट्रेस किया, इधर तक आया and then market is going, तो we are going to take the fifth wave. अगर ये इसके बीच में से ऐसा चले जा रहे हैं जो हमारे लिए कोई प्रॉपर कंफर्मेशन नहीं है, तो उस फिफ्थ वेव को हम ना भी ले सकते हैं, ओके, या फिर छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर देख सकते। तो अभी चलिए, ये तो बेस चैनल या मेन चैनल जो है ये तो हमारे लिए हो गया, आई थिंक आप समझ पाए होंगे, नहीं पाए हैं तो आप लोग कमेंट कीजिए और अच्छा लगे तो ऑब्वियसली लाइक भी कर सकते हैं। बट अभी जो है इसका sharp channel and final channel को हमको देखना पड़ेगा। तो चलिए इधर हम sharp channel and final channel भी ड्रॉ कर डालते हैं कि इधर हमारे लिए ये वेव वन का हाई से वेव थ्री का जो हाई है, इस दोनों को हमने क्या किया, इस दोनों को हमने कनेक्ट किया एंड वेव टू का जो लो है, इस लो पॉइंट को मैं इसको दूसरा कलर देता हूँ जैसे कि रेड कलर। तो इधर here you can clearly see market कहाँ बाहर आए हैं। इधर here is a confirmation that fourth wave जो है we are already in the fourth wave, third wave has completed here. Okay, तो थर्ड वेव खत्म होने के बाद मैं बोल रहा हूं, जब थर्ड वेव का ending point has already been marked और you can clearly see the ending point of the third wave clearly. तो here is wave one, here might be two, here might be your third point. Okay, then here will be your sharp fourth wave. Okay, and then fifth wave it can go for the upside. Am I clear? तो ये आपका वन टू थर्ड हो गया। देन ये फोर्थ का कंफर्मेशन, फोर्थ का एक टारगेट जोन जो बेस चैनल के माध्यम से हमने ड्रॉ किया या एक्सपेक्ट कर रही है, एंड देन इधर से मार्केट फिफ्थ वेव के लिए जाएगा। अब ऑब्वियसली फिफ्थ वेव के लिए हमारे लिए जो जरूरत है वो है फाइनल चैनल। तो फाइनल चैनल को कैसे हम ड्रॉ करते हैं, तो फाइनल चैनल को ड्रॉ करने के लिए हमारे लिए जो जरूरत है वो है ये सेकेंड वेव से ये फोर्थ वेव को हमने किया mark and then third wave से हमने किया एक ड्रॉ। अब थर्ड वेव से मैंने ड्रॉ किया और चलिए इसका कलर को मैं अलग कर देता हूं, जैसे कि ये ब्लू, जिससे आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये ब्लू था हमारे लिए क्या एक फाइनल चैनल। ओके, तो इधर ये वेव टू फोर एंड देन ये जो है आपका वेव थ्री के साथ हमने जोड़ दिया। क्यों? क्योंकि fifth wave if it is very sharp one two three four five करके जा रहे हैं, तो ये लगभग इसको टच करना चाहिए था, जो लगभग इसने किया, बट थोड़ा सा ये पॉइंट से कुछ पॉइंट से बस ये रह गया, जो कि very much normal and then market has fallen. इसके लिए हम एक ही चीज करेंगे कि इधर से इचिमोकू या फिर एक नॉर्मल ट्रेंड चैनल खींच देंगे, इसके बाहर ये इधर चले आए एंड ये सस्टेन कर रहे हैं, तो there is a good chance that market will fall, that's it. Okay, अब फॉल को देखते ही उल्टी तरफ ट्रेड लेना पड़ेगा ऐसा नहीं, बट मैं इधर ये बोलना चाह रहा हूँ ये हमारे एक एग्जिट पॉइंट है, not entry for the down side but exit for the up side. Okay, in this point. Okay, तो ये हमारे लिए फिफ्थ वेव है। और अगर आप बोलेंगे कि वो तो ठीक है, लेकिन ये फाइनल चैनल जो है आप ये तो बोल रहे थे कि ये वेव वन का जो ये पर्टिकुलर जगह है उसके साथ ड्रॉ करने का, राइट। और आपको अगर ये लगे कि ये फाइनल चैनल को वेव वन के साथ कैसे ड्रॉ करें, तो सेम ही है, टू फोर का एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कीजिए, वेव वन के साथ जो है उसको जोड़ देने का कोशिश कीजिए कुछ इस तरीके से इंस्टेड ऑफ वेव थ्री। तो इससे क्या होगा, नॉर्मली अगर ये फिफ्थ वेव ज्यादा पावरफुल नहीं होते ना, फोर्थ के बाद ऐसा करके फिफ्थ बनेगा, वो इधर टच करके नीचे चले आते हैं। But if fifth wave is that powerful, तब आपको ये वेव वन से जोड़ने से काम नहीं बनेगा। तब आप क्या करना पड़ेगा, ये जो वेव थ्री का हाई है इसके साथ आप इसको जोड़िए, तो here you can clearly see कि what market is in the making. Market इधर तक लगभग जा सकते हैं, आपके लिए एक टारगेट है। एंड then Fibonacci, RSI और भी बहुत कुछ, जैसे कि मैंने दिखाया अभी इधर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ, ये सब तो है ही ना। तो अभी चलिए ये जो पार्टिकुलर जगह है, इस पार्टिकुलर जगह के अंदर भी चल के हम देखेंगे थोड़ा टाइम फ्रेम, जैसे कि पांच मिनट पंद्रह मिनट पे कि इधर मार्केट क्या बना रहा। तो अभी हम चले आए बैंक निफ्टी का ही फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम पे, तो उधर मैंने फिर से ये ऑटोमेटिक पे चार्ट को कर लिया। एंड then इधर से मैं जो करूंगा वो सेम चीज ही है जो मैंने अभी ये ड्रॉ किया था, इसको मैं इधर से डिलीट कर दूंगा ताकि आपको फाइव मिनट्स का चार्ट पे क्लियरली दिखे। तो ये जो फिफ्थ वेव हमने अभी मार्क किया थर्टी मिनट्स का चार्ट पे, तो उस फिफ्थ वेव के अंदर का जो फाइव वेव्स है वो हमको कैसे मिलेगा, राइट। ये आपका मन में ऑब्वियसली सवाल तो हो ही सकते हैं। तो इधर ये सेम जो है ये हमको करना पड़ेगा कि ये जो लो पॉइंट है, इस लो पॉइंट से मैंने इसको मार्क किया, जहां पर हमको लग रहा है जीरो एंड टू को मार्क किया with the help of wave one. तो ये हमारे लिए कंफर्मेशन है कि इस पर्टिकुलर जगह पे it is going to be our wave third, not A B C. Okay, it is not a corrective rise कि ये ए बी सी हुआ एंड गिर जाएगा, ऐसा नहीं है। And market will go for the upside because here is a wave third confirmation when it is breaking this channel. तो देखिए ये फाइव मिनट्स पर भी बेस चैनल या मेन चैनल मैंने आपको दिखाया। तो अभी इसको मैं डिलीट करके और भी जो बाकी दूसरा चीज है जैसे कि ये शार्प चैनल या आपका फाइनल चैनल, ये भी मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो ये वेव वन का जो हाई है उधर से थ्री को लिया, देन वेव टू का लो से इसको जोड़ दिया एंड मार्केट अगर इधर से एबीसी करके भी जाता तब भी इट इज वेव फोर, और अगर इधर से मोस्टली जो होते हैं ये बाहर आता। ओके, ये जो वेव फोर है ये क्या किया, बाहर आया, राइट। तो here you can clearly see market ने इधर से बाहर आया and then market what it is going to do, market जो है ये इधर से और भी ये अप साइड पे जाने का इधर से प्रयास करे, right. This is what it can do. तो लेकिन इधर ये शार्प चैनल के माध्यम से वी कैन कंफर्म कि we are already running in wave four. तो इधर से हम एक नॉर्मल चैनल जो है ये ड्रॉ करेंगे और उसका एक क्लोनिंग भी ले सकते हैं। जब भी मार्केट इस चैनल को ब्रेक कर रहे हैं obviously we might be in the fifth wave already. Okay, तो ऐसे करके भी आप इसको देख सकते थे कि ये जो है ये हमारे लिए फोर्थ वेव का कंफर्मेशन मिला इस पॉइंट पे आकर, जो कि 45,462 इसके करीब करीब है। ऑब्वियसली आप अगर सिर्फ थर्ड को एग्जैक्टली इधर ही कैच करना चाहेंगे तो ऑब्वियसली आप जो मैंने बोला कि इधर से कुछ इस तरीके से एक चैनल और मार्केट और भी शार्पली हो रहे हैं, तो इसके ऊपर से और एक जो चैनल है या फिर एक ट्रेंड लाइन है उसके माध्यम से भी आप कर सकते थे। ओके, और उसके साथ फिबोनाची बाकी जो चीज है वो सब कुछ मिलाकर ही चलते हैं मार्केट। तो ये जो है ये आपके लिए कंफर्मेशन देती है। तो ऑब्वियसली अभी आपको लगेगा कि ये फिफ्थ वेव जो है यह फाइनल चैनल के माध्यम से हम इसको कैसे ले सकते थे। तो ये सेकेंड वेव है, ये है आपका फोर्थ वेव का एंडिंग इस पर्टिकुलर जगह पे। तो अगर हम ये थर्ड वेव से मार्क कर देंगे, ओके, जो कि फाइव मिनट के अंदर मैं दिखा रहा हूँ, ये अगर वन है, टू है, थ्री है, if here is your fourth wave, तो ये फिफ्थ वेव के लिए अगर ये वन टू थ्री फोर फाइव करके मार्केट गए हैं, in case it is the fact, तो अभी ऑब्वियसली मार्केट क्या करेगा, ये थर्ड से अगर आप जोड़ देंगे तो फिफ्थ वेव इसका मीडियन लाइन तक जाकर रोक सकते हैं, और अगर ये वेव वन से जोड़ देंगे तो डायरेक्टली उधर जाकर ये रोक सकते हैं। तो चलिए अभी इधर ये वेव वन को थ्री के बदले लेकर देखते हैं कि इधर मार्केट क्या करते हैं। लगभग वेव वन से अगर मैंने लिया तो देखिए इधर I think here it is quite clear, ये जो फिफ्थ वेव इधर बना वो एग्जैक्टली ये टू फोर का trend line and wave one से लेंगे तो उधर जाकर रोक गया। ओके, तो इधर आपको बस एक ही चीज का जरूरत है कि एंडिंग पॉइंट को अगर आप समझ पाएंगे तो it will be the best, और अगर ना समझ पाते सपोज कि इस लो पॉइंट को भी लेकर चलते तो ऐसा नहीं कि बहुत हमेशा कुछ उल्टा सीधा हो जाते हैं, ऐसा नहीं, बट इधर आप अगर एंडिंग पॉइंट को ले पाएंगे इट विल वर्क परफेक्टली, और अगर नहीं ले पाएंगे तो sometimes it will not work and sometimes it will not be that perfect. Okay, तो आपको इसीलिए एंडिंग पॉइंट को ढूंढना बहुत ही जरूरी है। तो दोस्तों आप लोग पता है कि आप लोगों का आज का ये Impulse Wave पे ये फाइव मिनट हो, थर्टी मिनट्स हो, टू आवर हो, वन डे हो, जहां पर भी आप जाएंगे ये काम करते हैं पहली बात। तो आपको ये Impulse Wave पे जो मैंने CHANNELLING दिखा है, Elliott wave channel, normal channel and trend line, cloning, ये सब कैसा लगा आप मुझे बताइए। और इसका नेक्स्ट पार्ट जो है, जो बहुत ही जल्द ही इस हफ्ते के अंदर अंदर ही आने वाले हैं, वो है कि करेक्टिव वेव पे ये CHANNELLING को हम कैसे इस्तेमाल करें, चाहे वो सिंपल करेक्शन हो या कॉम्प्लेक्स करेक्शन, चाहे वो मोटिव वेव का पार्ट यानी कि डायगोनल हो या ट्रायंगल हो, W X Y X Z हो, यानी कि डबल थ्री ट्रिपल थ्री या फिर double zigzag triple zigzag flat, जो भी है वो सबके अंदर जाकर हम देखेंगे कि ये आपके लिए कैसा काम करता है। और उसका हम प्रैक्टिकल अप्रोच जो है उस वाला वीडियो मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ विद इन थ्री टू फोर डेज। तो अभी के लिए इस वीडियो पे इतना ही। अगर आप लोगों का मन में कोई सवाल है तो ऑब्वियसली कमेंट कीजिए या नीचे दिया गया व्हाट्सएप नंबर पे ऑब्वियसली आप लोग हमसे जोड़ सकते हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी ये नंबर मिल जाएगा, उधर भी आप मुझसे सवाल कर सकते हैं, उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है, ये आप लोगों के लिए मैं फ्री में ही देना चाहूंगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।